सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले।
जब आप किसी ऊंची इमारत की कल्पना करते हैं तो आप सबसे पहले बुर्ज खलीफा के बारे में ही सोचते हैं। मगर आपको बता दें कि टेक्नोलॉजी में एडवांस और संपन्न शहर टोक्यो विश्व की सबसे लंबी इमारत बनाने जा रहा है, जो कि बुर्ज खलीफा से भी दुगनी लंबाई का होगा। स्काई माइल टॉवर कोन पेडेर्सन फॉक्स एसोसिएट्स और टोक्यो के लिए लेस्ली ई रॉबर्स एसोसिएट्स द्वारा एक संयुक्त प्रस्ताव और विचार है। 1600 मीटर की दूरी पर एक आवासीय गगनचुंबी इमारत का लक्ष्य है। यह बुद्धिमानी से समुद्र के स्तरों, ट्राफून और कई और बढ़ते क्षेत्रों के निचले इलाकों में रहने वाले स्थानीय लोगों की रक्षा के लिए बनाया गया है। एक संरचना में एक मेगा शहर लाना, यह करीब आधे मिलियन निवासियों का निवास हो सकता है। सीएनएन की एक रिपोर्ट के मुताबिक, डिजाइन टीम ने इस मेगा शहर की कल्पना की है। वर्तमान पर्यावरण की समस्याओं से निपटने के लिए और आज की तकनीक का उपयोग करके इस आइडिया को वास्तविकता में लाया जा रहा है। आज के स्थानीय लोगों द्वारा सामना की जा रही चुनौतियों को कम करने या हल करने के लिए यह परियोजना विकसित की गई है। उदाहरण के लिए, यह डिजाइन किए गए डिज़ाइनों से पता चला है कि टावर के आसपास के हेक्सागोन की तरह संरचनाएं हैं जो वैज्ञानिक रूप से मजबूत तरंगों को तोड़ने की स्थिति में हैं, जबकि समुद्र के जहाजों को पार करने की इजाजत दे रही है। इन हेक्सागन भूखंडों को ताजे पानी के जलाशयों, शहरी खेती के भूखंडों और कई और अधिक के रूप में कार्य करने के लिए भी डिजाइन किया गया है। दूसरी तरफ, इस टावर के डिजाइन के संबंध में अब भी कुछ मुद्दे हैं। जापान के तपेदों और भूकंपों के लिए जाना जाता है। इस तरह की आपदाओं के खिलाफ इसकी संरचनात्मक दृढ़ता के संबंध में अभी भी कुछ समस्याएं हैं। संरचना की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अभी भी चल रहे प्रयोग और परीक्षण हैं। दुर्भाग्य से, इस विशाल गगनचुंबी इमारत को 2045 में आसमान पर चढ़ जाने की उम्मीद है क्योंकि यह अगला टोक्यो 2045 परियोजना का एक हिस्सा है। इसके अलावा, इसके वित्तपोषण के संबंध में अभी भी कुछ मुद्दे हैं क्योंकि निश्चित रूप से यह एक बहुत महंगी संरचना होगी।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।